question number 8 and onwards 11 to 12 इस method को हमने यूज करने कि आपके पास sine और cos दोनों गिवन हो और इसकी powers में कोई भी numbers हो m और n तो अगर n जो है जो कि cos की power अगर odd हो आपने cos square equals to minus 1 sine square x replace कर देना है नमलब cos square की जगा पर आपने 1 minus sine square x replace कर देना है अगर solve करेंगे तो simplified हो जाएगा अगर m odd है में sin की power odd है तो आपने sin square को 1 minus cos square से replace कर देना है और अगर दोनों even है तो आपने दोनों को double angle identity या half angle identity से represent करना है sin square आप लिखेंगे 1 minus cos 2 x divided by 2 और cos square को आप लिखेंगे 1 divided by 2 sorry 1 by 2 into 1 plus cos 2 x अब इसके behind जो logic है वो क्या है कि आपके पास अब दोनों की power odd है लेकिन हमने इसको देखना है या इसको दोनों में से किसी को भी देखना को खास करा नहीं पड़ता अब n जा है वो odd है तो मैं इसको अगर ले लू n is odd तो मैं cos को लिख सकता हूँ इसको पहले मैं लिख देता हूँ sin cube x cos square x into cos x b x अब इस cos square की जगा पे मैं लिख देता हूँ 1 minus sin cube x इसकी जगा मैं लिख देता हूँ 1 minus sin square x और cos अपनी जगा पे azor dx अब जब आप इसको split करेंगे तो इस sin पावर्ज में और साथ में simple cause के साथ आजाएगा तो यह आजाएगा आपके पास इसको इसके साथ multiply कर दो साथ यह प्रिया जाएगा sin cube x cos x dx और आप इसको इसके साथ multiply कर देते हैं तो यह बन जाएगा minus sin square और क्या बन जाएगा sin power 5 और यह cost इसके साथ यह होगा ठीक है तब यह पिछली वीडियो में अग डिसकस किया था कि देखे कर आपके पास function है उसकी power में कुछ है और साथ में उसका derivative है तो हम power rule use करते है ठीक इसको integration से निकाल के इसकी integration ही होती है अब यहाँ पर भी वही चीज़ है इसको हम लिख सकते है cube इसको हम लिख सकते है 5 यह हमारा function है इस function का derivative क्या है cause यह क्या मुझूद है यह f power 3 है और उसका derivative भी है तो इसको हम लिख सकते है sin x 3 plus 1 और उसी number से divide कर भी minus 2 सी तरह यह sin है यह उसका derivative है यह f power 5 है यह उसका derivative है तो sin x to the power 5 plus 1 and divide by 5 plus 1 plus c यह हमारा बन जाएगा 1 over 4 sin power 4 x minus 1 over 6 sin 6 plus c अब देके इसमें भी चीज़ है cause odd है अब इसको split कर दे sin square t so look cause t or cause square t dt अब इसका हम लिखेंगे obviously change कर देते है sin square t cos t or cause square कर देते है 1 minus sin square t dt अब इसका open करेंगे तो यह बन जाएगा sin square t यह इसका हम लिख देते है a cos t dt और यह सारा जविश के साथ multiply होगा तो यह बन जाएगा sin to the power of 4 cos t dt again power rule से यह f है यह इसका derivative है तो यह बन जाएगा sin 3 by 3 minus यह f है तो cos t sin का derivative है तो यह बन जाएगा sin 5 divided by 5 plus c इसमें भी again अब sin है इसका odd है तो यह इसका हम split कर देते है तो यह मैं square से लिख देता हूँ cos square x पहले लिख देता हूँ फिर sin x लिख देता हूँ और sin square को मैं सब्सक्राइड पे लिख देता हूँ इंके minus को split कर देता है so cos square x sin x और sin के जगा भी हम लिख देते है 1 minus cos square x dx ठीक है तो यह आ जाएगा माने पास यह multiply हैगा 1 के साथ तो क्या हैगा cos x इसका हम लिख सेकते हैं whole square sin x dx फिर minus यह सारा इसके साथ ही multiply होगा cos square और cos square क्या बने जाएगा cos to the power 4 और sin x dx अब हमें पता है कि cos यह हमारा f है इसका derivative क्या आता है cos का derivative minus sign होता है तो अगर मैं यहाँ पर minus लिख दू तो minus यहाँ पर भी लिख दू तो यह f है यह उसका derivative आ गया तो यह जागा minus cos power में एक याट कर देते हैं और इसी निमर से डिवाट कर देते हैं अब यहाँ पर minus है तो अगें cos का derivative क्या था minus sign अगर इसी minus को मैं यहाँ ले हूँ यह यह अलड़ी minus है इसको मैं minus से multiply कर दूँ तो यह क्या बनाएगा plus और cos x power 4 है तो यह एक वाँ उसमें आड कर देते हैं उसी से डिवाट कर देते हैं 11 में दोनों ही क्या है एवन है आप दूनों को change कर दें यह जाएगा 1 minus cos 2x divided by 2 और 1 plus cos 2x divided by 2 bx यह 1 over 2 का है जाएगा 1 over 4 जाएगा तो यह a minus b और a plus b के formula से क्या है जाएगा 1 का square तो 1 यह जाएगा minus cos 2x का square gx क्याएगा cos 2x का square अब इसका मैं निच सकते हैं 1 over 4 x क्या सकते है dx minus 1 over 4 cos 2x dx इसका square जाएगा 1 over 4x minus 1 over 4 cos square का मैं निच सकते है जाएगा cos square है तो हम निच सकते है plus cos 2x है जिस तरह x आएगा तो हम 2x मों के निच सकते है 2x आएगा 4x divided by 2 यह जाएगा इस तरह जाएगा अब यह minus 1 over 4 इसको square टगर कर दें तो हम जाएगा 1 over 2 plus cos 4x divided by 2 दोनों की अलगला integration यह 1 over 4 तो हम जाएगा 1 over 4 इसके साथ मुलिपला हेगा तो minus 1 over 8 हो जाएगा तो और integration करेंगे to x, यह minus 1 over 4, और, यह 1 over 2, यह minus 1 over 8, और, cos 4x dx, यह एका, 1 over 4x minus 1 over 8x, minus 1 over 8, और, cos की integration क्या होती है, sin 4x divided by 4, कि अबने सका अगर इसको change कर दे, अगर हमके u is equal to 4x, then du is equal to 4dx, और, 1 over 4du is equal to dx, तो, यह चीज़ बन जाएगे, हमार है प्रास, cos of u, 1 over 4du, यह 1 over 4 बहरा जाएगा, इसको इंटेग्राट करेंगे, 1 over 4, sin u, और, u की जागा, इसकी वेरी उपूट करेंगे, तो, इसकी ना, यह करेंगे, इसका डरिवेटर क्या है, इसकी इंटेग्रेशन क्या है, sin, 4x, जिवाट बहरा है, और, और आखाना, plus, 12 में, अगें, दोनों even है, 1 minus, cos 2x by 2, और, इसका मुलिख सकते हैं, cos square, cos square, तो, cos square क्या, किसकी इकुन होता है, 1 plus, cos 2x by 2, और, इसका square, dx, इसका मुलिख सकते हैं, 1 over 4, इसका क्या है जाएगा, 4, और 4, और 2 के साथ मुल्टिप्ला होगा, तो, eta जाएगा, 1 minus cos 2x, और, इसके square क्या है, cos 2x, और, 1 plus cos 2x, dx, यहां से हमारे पास क्या हैगा, a minus b, a square minus b, a minus b into a plus b, तो, इसका 1 का square, minus cos 2x, का square, 1 plus cos, 2x, dx, तो, अगें, यह square है, तो, इसको split करदें, 1 over 8, यह 1, इसके साथ मुल्टिप्ला होगा, तो, 1, dx, यह 1, इसके साथ मुल्टिप्ला होगा, तो, cos 2x, dx, इसके साथ मुल्टिप्ला होगा, तो, minus, cos 2x का square, dx, और, इसके साथ मुल्टिप्ला होगा, तो, minus, cos 2x का cube, dx, अब यह तो, simple है, 1 over 8x, यह भी simple है, 1 over 8, और, sin 2x by 2, minus cos 4, कभी आपने का करने, change करने पर यह जाजागा, 1, minus, cos के जगा, plus आता है, तो, 1 plus, cos, यहाँ जो चीज़ों तो, इसका double लिखना होता है, तो, यहाँ अगर 2x अपने क्या जाजाएगा, 4x जगाट गा 2, 3x minus, एक cube है, तो cube आप, पिछले formula से भी कर सकते हो, example, question 5 और 6 के वाले से, तो आप इसको, again split कर सकते हो, किस चीज़ में, cos और cos square में, तो cos 2x, और cos square किसकी को लोगा, यह हमने अलगे लिख दिया, इसके अपने जाजागा, 1 plus, cos 4x, क्याद में, 2x, तो यह आपके पास आजाएगा, 1 over 8x plus 1 over 16, sine 2x minus, 1 over 2x, minus, 1 over 2, और cos किसकी को लोगा, minus, sine 4x, क्याद में, 4 ते, minus, again, तो यह हम चेंज करेंगे, इस चीज में, 1 minus, sine square, 2x में, यह एक आजाएगा, हमारे पास, cos 2x, dx, जिसके साथ मॉल्टिप्लाई करेंगे, और minus, minus, plus, sine square 2x, और, cos 2x, dx, yes, it is, yes, it is, yes, it is, yes, it is, इसकी जगा पे क्या आएगा, minus 1 over 2, sine 2x, plus, अब यह क्या है, इसकी पावर में 2 है, इसका डरगेटर, sine का डरगेटर क्या आता है, cos 2x, sine 2x का डरगेटर क्या आता है, cos 2x और पिर इसेड़ वाले का, 2x का डरगेटर 2, यहां पे 2 नहीं है, तो मैं अपने परसे 2, यहां पे मॉल्टिप्लाइवर, डिवाइड कर देता हूँ, यह 1 और 2 बाहरा जाएगा, यह हमारे पास function है, f, यह उसका डरगेटर है, तो पावर रूल के मताबे, पावर में हम आड़ कर देते है, यह जाएगा, यह जाएगा, यह जाएगा, कर देता है, यह जाएगा,